सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ABB INDIA share के बारे में। अब इस स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो देख लेते हैं। आज के दिन अगर देखोगे तो यहाँ पे हमें ऑलमोस्ट छः परसेंट की गिरावट देखने को मिली है और स्टॉक का जो क्लोजिंग प्राइस रहा है वो रहा है यहाँ पे सेवेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़ का। अब यहाँ पे आप देखोगे तो स्टॉक काफ़ी ज़्यादा फॉल कर चुका है लास्ट दो तीन ट्रेडिंग सेशन में। यहाँ पे नीचे अगर सपोर्ट देखोगे तो स्टॉक के लिए अब ये ऑलमोस्ट सपोर्ट के पास ही आ चुका है। सपोर्ट कौन सा है इसके लिए? एक तो सपोर्ट यहाँ पे हमें ये देखने को मिलता है, जो सेवेंटी सिक्स फिफ्टी रुपीज़ का जो लेवल है ये यहाँ पे इसके लिए सपोर्ट का काम कर सकता है। आप देखोगे आज के दिन भी इसने इसी एरिया के राउंड से यहाँ पे थोड़ी सी सपोर्ट लेने की कोशिश की है। अब कल का दिन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर कल के दिन यहाँ पे इस एरिया के अराउंड अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनती है और क्लोजिंग मिल जाती है तो पॉसिबिलिटी बन सकती है कि शायद थोड़ा सा यहाँ पे रिकवरी हो। बट अगर यहाँ पे कल के दिन अगर सेवेंटी सिक्स फिफ्टी का लेवल भी ब्रेक हो जाता है तो फिर हमें और नीचे के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। अब इसकी पॉसिबिलिटी मेरे को कम क्यों लग रही है, क्योंकि क्या है कि नीचे आपके पास सपोर्ट और भी हैं। आप देखोगे यहाँ पे भी आपके पास सेवेंटी थ्री हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड एक सपोर्ट निकल के आ रहा है। अगर स्टॉक यहाँ पे कल सेवेंटी सिक्स फिफ्टी को ब्रेक भी करता है तो यहाँ पे seventy three hundred thirty rupees के अराउंड आपको सपोर्ट मिल जाएगा। अगर ये लेवल ब्रेक होता है ना, दिक्कत वाली बात तब होगी कि यहाँ पे फिर हमें थोड़ी लंबी गिरावट देखने को मिल सकती है सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के लेवल तक, अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो। आ, वरना मैंने आपको बता दिया कि कल के दिन अगर ग्रीन कैंडल बनती है यहाँ पे तो अपसाइड का मूवमेंट आ सकता है। अगर यहाँ पे ये लेवल सस्टेन नहीं कर पाता सेवेंटी सिक्स फिफ्टी का और ब्रेक कर देता है इसको नीचे, तो फिर सेवेंटी थ्री हंड्रेड के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो ये भी फिलहाल के लिए इसके अंदर लेवल्स निकल के आ रहे हैं ABB INDIA share के। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।